हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। I hope कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं आज आप सबको इंडिया की top 3 Fairness Cream के बारे में बताने वाला हूं कि इनमें कौन सी क्रीम सबसे अच्छी है और इसका यूज़ कैसे करते हैं और इन सब क्रीमों के क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और हमें कौन सी क्रीम को यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों, आज मैं आप सबको इन सभी क्रीमों के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन भी ऑन कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसे वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, बिना देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले elosone HT cream के बारे में, जो कि यह 15 ग्राम की क्रीम होती है, जो कि इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली क्रीम है। इसके फार्मूले के बारे में बात करें तो इसमें हाइड्रोक्विनोन, ट्रेटिनोइन एंड मोमेटासोन होता है, जो कि दोस्तों ये एक स्टेरॉइड क्रीम है। इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों आपको यह किसी भी मेडिकल स्टोर पर सौ रुपये के आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी क्रीम है जो कि फेयरनेस के लिए ही बनाई गई है। दोस्तों, बात करते हैं इस क्रीम के यूज़ के बारे में। दोस्तों, इस क्रीम का अगर आपके चेहरे पर दाने हैं, कील मुहासे हैं, पिंपल्स हैं तो आप उसमें इसका यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी क्रीम है। दोस्तों, ये लिफोर्ड कंपनी की बनी हुई है। इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो दोस्तों, अगर आप इस क्रीम को लगाने के बाद धूप में निकलते हैं तो आपके चेहरे में रेडनेस देखने को मिल सकती है। इसीलिए आप इस क्रीम को जब भी यूज़ करें तो धूप में ना निकलें। दोस्तों, इस क्रीम को लगाने से पहले इस बात का बिल्कुल ही ध्यान रखें कि आप जहां पर भी इसको लगाना है उस स्थान को अच्छी तरह से धुल लीजिए, उसके बाद ही आप इस क्रीम का यूज़ करें। दोस्तों, आपको इस क्रीम को केवल रात को ही लगाना है, दिन में बिल्कुल ही इस क्रीम का यूज़ नहीं करना है, नहीं तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो दोस्तों, नंबर दो पे जो क्रीम आती है इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली क्रीम, दोस्तों वो है Betnovate C Cream, जो कि एक बहुत ही बड़ी कंपनी की बनी हुई है, जीएसके कंपनी। दोस्तों, जीएसके कंपनी बहुत ही बड़ी कंपनी है जो कि बॉर्नवीटा जैसे बड़े बड़े प्रोडक्ट भी बनाती है। दोस्तों, इसके फार्मूले के बारे में बात करें तो इसमें बेटामेथासोन एंड क्लियोनॉल होता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा सॉल्ट है। दोस्तों, इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो ये आपको अट्ठावन रुपये का किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, ये क्रीम को यूज़ करने से पहले आप अपने चेहरे को अच्छी तरह से धुल लीजिए, उसके बाद आप इस क्रीम का यूज़ करें। दोस्तों, यह क्रीम दिन में दो बार आप इसको यूज़ कर सकते हैं, सुबह और शाम। आपको इसको थोड़ी सी मात्रा में लेकर अपने फेस पर लगाना है। अगर आपके चेहरे पर कील मुहासे हैं, पिंपल्स हैं, झाइयाँ हैं तो उसमें यह क्रीम बहुत ही अच्छा कार्य करता है, छोटे छोटे दानों को भी दूर करता है। और अगर आपके चेहरे पर ईचनेस आती है तो उसमें भी यह बहुत अच्छा कार्य करता है, खुजली को पूरी तरह से ख़त्म करता है। यह क्रीम बहुत ही अच्छी होती है। दोस्तों, बात करते हैं Betnovate C Cream के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, इस क्रीम के साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आपको इस क्रीम को यूज़ करने के बाद जलन महसूस होती है तो आप इस क्रीम को तुरंत ही बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए।
दोस्तों बात करते हैं नंबर तीन पे आने वाली क्रीम बेटनोवेट एन क्रीम है, जो कि इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली और सबसे सेफ क्रीम है, जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। दोस्तों ये भी क्रीम जीएसके कंपनी की बनी हुई है, जो कि नाम है बेटनोवेट एन। दोस्तों इसके फार्मूले के बारे में बात करें तो इसमें बेटामेथासोन एंड नियोमाइसिन स्किन होता है। दोस्तों यह क्रीम बहुत ही अच्छी क्रीम है, जिसकी प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर पचपन रुपये का आसानी से मिल जाएगा। यह बहुत ही अच्छी क्रीम होती है, जिसको इंडिया में सभी लोग अधिकतर इसी को यूज़ करते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं कि इस क्रीम का यूज़ कौन कौन से रोगों में करना चाहिए। अगर आपके चेहरे पर दाने, कील, मुहासे, झाइयाँ, पिंपल्स होते हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यह उसमें बहुत ही अच्छा कार्य करता है। दोस्तों ये कील मुहासे को पूरी तरह से ख़त्म कर देता है। मैंने खुद इस क्रीम का यूज़ किया है। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी क्रीम है। इन दोनों क्रीमों से अच्छी बेटनोवेट एन क्रीम है। दोस्तों आप elosone HT cream मत यूज़ करें, यूज़ करना तो आप बेटनोवेट एन क्रीम यूज़ कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी क्रीम होती है। तो बात करते हैं बेटनोवेट एन क्रीम को कैसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इसको यूज़ करना तो आप इसको दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपको फेस वॉश या साबुन से अपने चेहरे को धुलने के बाद आप इस क्रीम को थोड़ी सी मात्रा में अपने चेहरे पर लगाएं। दोस्तों इस क्रीम को एक दो महीने यूज़ करने के बाद आप इस क्रीम को बंद कर दें। इस क्रीम को लंबे समय तक यूज़ नहीं किया जा सकता है, या तो अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही यूज़ करें। तो दोस्तों बात करते हैं इस क्रीम के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस क्रीम के कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी अच्छी लगी हो दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि ऐसे वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेंगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.